रिसर्च में हुआ खुलासा जूट बोलने से बच्शों को मिलता है ये फाइडा अगर आप बच्चे की जूट बोलने की आदत से परेशान हैं तो अब आपको घब्राने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक research के अनुसार जूट बोलने की ये आदट बच्चों को फायदा भी पहुँचाती है अगर आप बच्चे की जूट बोलने की आदट से परेशान हैं समझ नहीं पा रहे हैं कि इस बुरी आदट को कैसे चुड़ाएं तो अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक research के अनुसार जूट बोलने की आदट बच्चों को फायदा भी पहुँचाती है शोध के अनुसार जो बच्चे कम उम्र में जूट बोलते हैं वे सामाने से ज्यादा स्मार्ट होते हैं उनके भीतर सना ग्यानत्मक्षमता ज्यादा बेहतर होती है कनाडा की University of Toronto के कैंगली कहते हैं Parents, Teacher और समाज में सभी लोग इस बात को लेकर चिंतित रहते हैं कि अगर छोटी उम्र में बच्चे जूट बोलते हैं तो आगे चल कर इसके गंभीर परणाम हो सकते हैं लेकिन रिसर्च के नतीजे बताते हैं कि जो बच्चे छोटी उम्र में जूट बोलते हैं और जो बड़े होकर जूट बोलते हैं उसमें बहुत अंतर है जो बच्चे बेहत छोटी उम्र में जूट बोलते हैं उनकी आगे चलकर सनग्यान आत्मक्षमता और भी बेहतर होती है शोद करताओं का कहना है कि जूट बोलना भले ही नकर आत्मग्यार माना जाए लेकिन इस से व्यक्ति की सहनग्यान आत्मक्षम टाइं बेहतर होती हैं हाला कि शोद करताओं का ये भी कहना है कि बच्चे को स्मार्ट और इंटेलिजेंद बनाने के मकसद से उन्हें जानबूज कर जूट बोलना सिखाना पूरी तरह से गलत है ये रिसर्च जनल अफ एक सपेरिमेंटल चाइल्ड साइकॉलजी में प्रकाशत एक स्टड़ी के अनसार है इस शोध में चीन में प्री स्कूल की उमर वाले 42 बच्चों पर रिसर्च के बाद ये भरणाम सामने आए हैं